Hello friends, welcome to our channel the trading company. तो दोस्तों आज की इस एनालिसिस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कल के लिए nifty और bank nifty में कौन से लेवल इंपॉर्टेंट लेवल होने वाले हैं, क्या हमारा प्लान होना चाहिए। तो चलो चलते हैं nifty के डेली के चार्ट के ऊपर। nifty का अगर डेली का चार्ट देखेंगे तो हमें एक स्ट्रॉन्ग बाइंग कैंडल देखने के लिए मिल रही है। आप यहाँ पर देख सकते हो स्ट्रॉन्ग बाइंग कैंडल के बाद यहाँ पर जो क्लोजिंग मिली है nifty को ट्वेंटी टू थाउजेंड नाइन्टी सिक्स पे मिली है, जो कि अच्छी क्लोजिंग है। अगर फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पे देखेंगे कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट लेवल रहेंगे तो लास्ट के दो तीन कैंडल हमें देख सकते हो आप यहाँ से शार्प सेलिंग देखने के लिए मिला है। तो अपसाइड के लिए क्या हमारे लेवल्स रहेंगे, डाउन साइड के लिए क्या लेवल रहेंगे, गैप अप होता है तो क्या हमारा प्लान होना चाहिए, गैप डाउन होता है तो क्या हमारा प्लान होना चाहिए, चलो देखते हैं। अगर समझो फ्लैट ओपन होता है कल nifty, नहीं तो गैप अप ओपन होता है तो हम बाइंग साइड के लिए प्लान करेंगे। जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा वो फर्स्ट लेवल जो रहेगा, ये जो स्ट्रॉन्ग सेलिंग आया है वो लेवल का रहेगा, जो कि 200 का लेवल है। तो इसे हम मार्क कर लेते हैं इस लेवल को। ये जो पूरा जोन जो रहेगा हमारे लिए थोड़ा सा फर्स्ट टारगेट यहाँ पर हमारा होना चाहिए। और आप देख सकते हो अगर यहाँ से फिबोनाची को भी हम ड्रॉ करेंगे तो हमें एक इंपॉर्टेंट लेवल मिल सकता है इस लेवल पे, जो आ रहा है सिक्सटी वन परसेंट का। तो हम यहाँ तक प्लान करेंगे, जो कि हमारे लिए फर्स्ट टारगेट का काम करेगा। इस, तो इसके ऊपर सस्टेन करता है तो हमारे लिए जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा वो नेक्स्ट टारगेट रहेगा twenty two thousand two seventy five का, और उसके बाद जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा हमारे लिए twenty two thousand three fifty का। और उसके बाद अगर इस लेवल को भी ब्रेक करता है तो हमें टारगेट देखने के लिए मिल सकता है, जो कि twenty two thousand four fifty का। ये आने वाले वीक में हमारे लिए टारगेट इंपॉर्टेंट टारगेट हो सकते हैं, आने वाले दिनों में हमें टारगेट देखने के लिए मिल सकता है। अगर नीचे के साइड देखेंगे तो नीचे के साइड हमें एक ट्रेंड लाइन भी देखने के लिए मिल रहा है, इसे हम ड्रॉ कर लेंगे ऐसे। और अगर गैप अप होता है नहीं तो फ्लैट ओपन होता है तो फर्स्ट टारगेट हमारा यह रहेगा। इसके ऊपर सस्टेन करता है तो twenty two thousand two seventy five, three fifty six और twenty two thousand four forty six, ये लेवल के टारगेट हमें आने वाले दिनों में देखने के लिए मिल सकते हैं। और गैप डाउन होता है तो हम क्या प्लान करेंगे, नहीं तो फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है तो इसके नीचे इस ये जो लेवल है इसके नीचे हम सेलिंग के लिए प्लान करेंगे, लेकिन हमारा फर्स्ट जो टारगेट रहेगा वो ट्वेंटी टू थाउजेंड के अराउंड लेवल का रहेगा, जो कि इसे हम मार्क कर लेंगे यहाँ पर। इस लेवल के नीचे अगर सस्टेन करता है तो हमें आने वाले दिनों में जो टारगेट देखने के लिए मिल सकता है, ये लेवल का एक हो सकता है twenty two, twenty one thousand nine forty का, और उसके बाद जो टारगेट हो सकता है twenty one thousand eight eighty का। अपसाइड में आपके लिए ये ऊपर के जो टारगेट है आप अपने चार्ट पर मार्क कर सकते हैं। डाउन साइड के लिए ये टारगेट है जो कि twenty two thousand, twenty one thousand nine thirty और ट्वेंटी वन थाउजेंड एट एटी के। अब bank nifty का देखेंगे, bank nifty में अगर देखेंगे तो bank nifty थोड़ा सा साइडवेज टाइप बिहेव कर रहा है। अगर कल फ्लैट ओपन होता है तो हम देखेंगे, अगर फ्लैट ओपन के अपसाइड के लिए चलता है तो हम इस लेवल के ऊपर बाइंग के लिए प्लान करेंगे, जो कि लेवल रहेगा फोर्टी सेवन थाउजेंड का राउंड लेवल। इसके ऊपर अगर सस्टेन करता है तो फर्स्ट जो टारगेट हमारा होना चाहिए वो टारगेट होना चाहिए फोर्टी सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड का। सेकंड टारगेट जो रहेगा वो रहेगा फोर्टी सेवन थाउजेंड फोर सिक्सटी का, और थर्ड जो टारगेट रहेगा वो इस लेवल का रहेगा जो कि आ रहा है फोर्टी सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड का। ये आने वाले एक दो दिनों में हमें टारगेट ऊपर के साइड देखने के लिए मिल सकता है, लेकिन उसके लिए इसकी फोर्टी सेवन थाउजेंड के ऊपर इसको bank nifty को सस्टेन करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप देख सकते हो फिबोनाची के हिसाब से भी अगर इसे हम ड्रॉ कर लेंगे तो जो इंपॉर्टेंट लेवल आ रहा है सिक्सटी वन परसेंट का, forty seven thousand सेवेंटी टू का आ रहा है, तो इसे हम थोड़ा सा ऊपर भी कर सकते हैं इस लेवल को। ये लेवल करेंगे, हमारा जो सेकंड टारगेट रहेगा वो टारगेट रहेगा 47,260 का। डाउन साइड के लिए अगर गैप डाउन होता है नहीं तो फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है तो हम bank nifty में थोड़ा सा सेलिंग के लिए अवॉइड करेंगे। कब तक अवॉइड करेंगे? जब तक कि bank nifty 46,600 के नीचे नहीं आता, जो कि लेवल आता है इस लेवल। इस लेवल के नीचे हम शार्प सेलिंग के लिए प्लान करेंगे। यहाँ से शार्प सेलिंग आ सकती है, जो कि पहला टारगेट दे सकती है 46,360 का। सेकंड जो टारगेट रहेगा जो कि मार्केट के लिए सपोर्ट का काम कर सकता है 46,190 का, और थर्ड जो टारगेट रहेगा 45,840 का। इस लेवल के नीचे आता है तो आप यहाँ तक के लिए ट्राई कर सकते हो, जो कि लेवल आ रहा है 46,600 700। यहाँ से मार्केट रिवर्स होते हुए देखने के लिए मिल सकता है, इस रेंज में देखने के लिए मिल सकता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.